दोस्तों, आपने थंबनेल पर सही देखा और सही वीडियो को क्लिक किया, इसके लिए धन्यवाद करता हूं। जीवन में एक ऐसा लक्ष्य भी होना चाहिए जो आपको सुबह उठने पर मजबूर कर दे। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel make money online पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कोर को स्टेक करने का सही तरीका क्या है एंड स्टेक किए हुए कोर का रिवॉर्ड कैसे क्लेम करना है। दोस्तों, ये वीडियो हमेशा आपके काम आने वाली है, इसलिए बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में घंटी को बजा दीजिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आइए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अभी तक आपने सतोशी प्रोजेक्ट को ज्वाइन नहीं किया तो अभी भी बहुत अच्छा पैसा बना सकते हैं। ज्वाइनिंग लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आज ही ज्वाइन कीजिए और रियल कोर अर्न करना स्टार्ट कीजिए। दोस्तों, 15 मई को कोर क्लेम करने को मिल जाएगा। बिलीव मी, आपने टास्क पूरे कर लिए होंगे तो आप 15 मई को कोर क्लेम कर सकते हैं, अदरवाइज कोर जीरो हो जाएगा। चलिए हम लेकर के चलते हैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर। तो हम आ चुके हैं मेटामास्क पर। तो दोस्तों, मेटामास्क ओपन हो रहा है और मेटामास्क को अभी तक आपने अपडेट नहीं किया है तो प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिए, आपके पास सेम इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास 20 कोर से प्लस बैलेंस दिख रहा है यहाँ पर। और सबसे पहले हम आपको लेकर के चलते हैं स्टेक साइड पर और वहाँ पर आपको इंटरफेस दिखाते हैं। नीचे आपको तीन बटन मिलेंगे, कॉर्नर में एक बटन है, ये ब्राउज़र का बटन है। ठीक है, इस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हमारे सामने मेटामास्क का होम पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर सबसे ऊपर देखेंगे होम लिखा है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक क्रॉस का एक बटन है, इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हम वेबसाइट डालेंगे stake dot core dao dot O R G. ठीक है, साइट आप देख लीजिए, आपको स्क्रीन पर भी मैं दिखा रहा हूँ और यही साइट आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और हमारे टेलीग्राम पर भी आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो इस साइट को हम यहाँ से ओपन करते हैं और कुछ सेकेंड यहाँ पर वेट करते हैं। ये साइट यहाँ पर ओपन हो चुकी है।
अब ये मेन इंटरफेस है वैलिडेटर का, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर देखेंगे यहाँ पर थ्री लाइन है, थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे मेटामास्क वॉलेट का एड्रेस शो हो रहा है और यहाँ पर माई स्टेकिंग लिखा है, यहीं पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर क्लिक कर दिया। अभी हमारे पास आप देख पा रहे हैं हमारा जो एड्रेस है वो दिख रहा है, बटन क्लेम का हमें दिख रहा है, क्योंकि हम यहाँ पर एक सौ चौरासी कोर को डेलीगेट किए हुए हैं, ठीक है। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर लगभग चार से पाँच कोर यहाँ पर रिवॉर्ड भी दिख रहा है, ठीक है। और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि जिन वैलिडेटर को आप अपने काम में ले रहे हैं, डेलीगेट कर रहे हैं, उन वैलिडेटर को आपने समय-समय पर चेक करते रहना है, क्योंकि कुछ वैलिडेटर यहाँ पर इनएक्टिव भी हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप तीसरे नंबर पर है डाओ वैलिडेटर सिक्स, ठीक है, ये इनएक्टिव हुआ है। राइट साइड में हम इसको स्क्रॉल करके चलेंगे तो यहाँ पर इस पर एक सौ बीस कोर यहाँ पर डेलीगेट करके रखा है, ठीक है। इसको हम यहाँ से अनडेलीगेट करेंगे क्योंकि चेंज करना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पर लास्ट में आएंगे तो डेलीगेट और अनडेलीगेट ये दो बटन आ रहे हैं, तो अनडेलीगेट पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर दो बटन आए हैं, अनडेलीगेट और ट्रांसफ़र। तो अनडेलीगेट हमें करना है क्योंकि वैलिडेटर इनएक्टिव हो चुका है, ठीक है। तो अनडेलीगेट पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद अब ये प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो चुका है। थोड़ा सा इसको स्क्रॉल करेंगे और नीचे कंफर्म का बटन है, इस पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। ये क्लिक किया, प्रोसेसिंग हो रही है और यहाँ पर ट्रांजैक्शन सबमिट हो चुका है। कुछ सेकेंड यहाँ पर एक से दो सेकेंड वेट करते ही कंप्लीट हो चुका है और अभी एक नोटिफिकेशन और आएगा, कुछ सेकेंड वेट करते हैं। नीचे नोटिफिकेशन फिर से आ चुका है और इसको यहाँ से हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। क्लोज करेंगे और क्लोज करने के बाद वापस यहाँ से हम बैक करेंगे और बैक करने के बाद और यहाँ पर थ्री लाइन पर फिर से क्लिक करेंगे और माई स्टेकिंग पर क्लिक करेंगे। अब हमारे पास यहाँ पर चौंसठ कोर यहाँ पर शेष डेलीगेट हो रखे हैं, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पर कुछ बैलेंस यहाँ पर था चार से पाँच कोर का, ये भी यहाँ से डिडक्ट हुआ है वन पॉइंट एट एट, ठीक है। इसको हम यहाँ से क्लेम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर क्लेम का बटन है, इस क्लेम के बटन पर हम क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्रोसेसिंग फिर से स्टार्ट हो गया। स्क्रॉल करेंगे, कंफर्म करेंगे और कंफर्म करने के बाद यहाँ पर ट्रांजैक्शन सबमिट हो चुका है। कुछ सेकेंड वेट करते हैं और बहुत जल्द यहाँ से ट्रांजैक्शन हो जाता है, दो से तीन सेकेंड लगता है, ठीक है। एक नोटिफिकेशन और आएगा अभी, ये भी नोटिफिकेशन आ चुका है, इसको यहाँ से क्लोज कर देंगे और क्लोज करने के बाद वापस इसको हम एक बार फिर से बैक करते हैं, ठीक है। बैक किया, वापस होम पेज पर आ गए हैं, वॉलेट पर क्लिक करेंगे। अब हमारे पास 145 कोर यहाँ पर हो चुके हैं, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं वापस उसी पेज पर और यहाँ पर हम डेलीगेट कर करके दिखाएंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पर हम किसी वैलिडेटर पर डेलीगेट कर सकते हैं जिस पर हमें ज़्यादा रेवेन्यू मिल रहा है, ये हमें चेक करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं सबसे ज़्यादा रेवेन्यू कहाँ मिल रहा है, किस वैलिडेटर मिल रहा है, उस पर हम अपने कोर को डेलीगेट करने वाले हैं, ठीक है। ये वाला जो वैलिडेटर है इस पर तैंतीस पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट यहाँ पर रिवॉर्ड मिल रहा है। इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे डेलीगेट का एक बटन आ रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम मैनुअली एक सौ पैंतालीस हमारे पास कोर हैं, ये एक सौ पैंतालीस कोर यहाँ पर हमने डाल दिया है। तो नीचे बटन है डेलीगेट का, इस पर हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद ट्रांजैक्शन फिर से सबमिट हो चुका है। स्क्रॉल करेंगे, कंफर्म करेंगे और ये सबमिट हो चुका है। जस्ट अभी कंप्लीट भी हो रहा है, कुछ सेकेंड यहाँ पर वेट करते हैं, ये कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। इसको यहाँ से क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद हम यहाँ से फिर से एक बार बैक करेंगे और बैक करने के बाद वॉलेट पर क्लिक करेंगे तो अब हमारे वॉलेट में बैलेंस कट चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आप डेलीगेट कर सकते हैं। तो ये था पूरा प्रोसेस, इस आपने सब कुछ लाइव देखा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।